हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल एजुकेशन विद Gaurav में। और दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, उत्तराखand lecturer chemistry के लिए हम तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, और हम कब पढ़ रहे थे chemical bonding. तो आज आपके बीच में इसका एक और Practice Set में लेके आया हूँ, जिसमें कि बेसिकली आपका जो बीबीटी हमने पढ़ा है और B S C P R theory हो गया और एम ओ टी हो गया, इन थ्योरी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, किस प्रकार के क्वेश्चंस दोस्तों पूछे जाते हैं, वही चीज़ें हम आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और दोस्तों इसको इस वीडियो के बाद हम अब अपना नेक्स्ट जो यूनिट है उसको शुरू करेंगे, जो कि रिलेटेड होगा आपका रेडियो एक्टिविटी और न्यूक्लियर chemistry से रिलेटेड, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ लास्ट तक बने रहना दोस्तों, और वीडियो को समझते हुए चलना और ख़ुद से जो है क्वेश्चंस को करने का प्रयास करना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछ रहा है in which one of the following compound all the bonds are not equal. इनमें से किसके अंदर जो है सारे बॉन्ड इक्वल नहीं हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ मॉलिक्यूल्स दे रखे हैं आपके पास, बी एफ थ्री दे रखा है, ए एल एफ थ्री दे रखा है, एन एफ थ्री दे रखा है और सी एल एफ थ्री दे रखा है। तो अगर हम इनकी ज्योमेट्री की बात करें दोस्तों, तो हमने नॉर्मली देखा हुआ है कि जो आपका बी एफ थ्री होगा और आपकी ये जो A L F three, N F three, इन सब की एक जैसी ज्योमेट्री है, लेकिन जो सी एल एफ थ्री है उसकी जो ज्योमेट्री है वो थोड़ा अलग है और वो ज्योमेट्री आपकी ट्राइगोनल बाईपिरामिडल, ठीक है। तो इसीलिए जो है इसके अंदर जो है वो बॉन्ड्स थोड़ा अलग हो जाते हैं, इक्वल नहीं होते हैं, इसलिए राइट आंसर इसका है ऑप्शन डी, ठीक है ना। सी एल एफ थ्री जो है दोस्तों इसके अंदर सारे बॉन्ड अनइक्वल होते हैं, याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला है S P and S P two hybridization is present in, तो किस में एस पी और एस पी हाइब्रिडाइजेशन जो है वो प्रेजेंट है। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको इनका स्ट्रक्चर पता होना ज़रूरी है। जैसे कि अगर पहले बात कर रहे हैं, पहले दिखा रखा है एसिटाइलिन, तो एसिटाइलिन क्या होता है बेसिकली, अगर हम दो कार्बन को जो है वो ट्रिपल बॉन्ड से जोड़ लें तो वो एसिटाइलिन कहलाता है आपका, है ना। सी एच ट्रिपल बॉन्ड से सी एच हो गया, तो उसमें तो दोनों ही कार्बन आपके ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं और जो दोनों कार्बन है उस पर समझ लो दो तरफ से बॉन्ड है, तो वो तो आपका क्या हो जाएगा, एस पी हाइब्रिडाइजेशन होगा। सपोज ये सी ट्रिपल बॉन्ड सी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो दोनों कार्बन है वो वो क्या है, उनके दो बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, तो दोनों है एस पी हैं, है ना, तो इसलिए ये नहीं हो सकता है, तो इसलिए फर्स्ट तो नहीं होगा। फिर सेकंड देखते हैं विनाइल एसिटाइलिन। तो विनाइल जो एसिटाइलिन है दोस्तों वो क्या होता है दोस्तों, विनाइल एसिटाइलिन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C H two उसके बाद double bond C H C triple bond C H, इस तरीके का फॉर्मूला होता है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो ये वाला है आपका यहाँ पर है C H two double bond C H. तो अगर ये वाला कार्बन देखें तो ये इधर से दो बॉन्ड से जुड़ा हुआ, इधर से एक, यानी तीन बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। तीन बॉन्ड से जुड़ा होने का मतलब है यहाँ पर कौन सा होगा, एस पी टू। तो पहला कार्बन जो है इसमें एस पी टू है, दूसरा कार्बन यहाँ से भी जो है आपका एक बॉन्ड से जुड़ा, इधर से बॉन्डिंग है, इधर से बॉन्डिंग है, और आपका ऊपर से एक एच बॉन्ड, मतलब ये वाला एच है, तो इसमें भी जो है तीन है बॉन्ड, तो एस पी टू हो गया ये भी। फिर तीसरा वाला देखिए, इसमें इधर से सिंगल है, इधर से ट्रिपल बॉन्ड है, तो इस ट्रिपल बॉन्ड को भी हम एक ही गिनते हैं, है ना। तो गिनते गिननी में एक ही आएगा ये दोस्तों, तो इसका मतलब दो बॉन्डिंग पेयर हैं इधर से और इधर से, इसका मतलब दो हैं तो एस पी होगा। तो ये वाला जो है वो एस पी हाइब्रिडाइजेशन हो गया। और जो अंतिम वाला है इसके अंदर हमारे पास वो क्या है, यहाँ पर C triple bond C H, इस तरीके से होगा ना लास्ट। तो इसमें जो लास्ट वाला है इसमें भी आपको एक तरफ तो एच है और दूसरी तरफ ये ट्रिपल बॉन्ड है, तो इसको भी हम सिंगल ही मानते हैं, तो एस पी हो जाएगा ये भी, है ना। तो इसका मतलब जो पहला वाला था वो एस पी टू था, दूसरा था एस पी टू, फिर एस पी और फिर एस पी। तो वही वो पूछ रहा है कि एस पी और एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन किस में प्रेजेंट है, तो यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका विनाइल एसिटाइलिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, When the carbon atom in the in a compound is S P two hybridize it is bonded to. तो फ्रेंड्स अगर हम किसी कार्बन एटम की बात कर रहे हैं जो कि कंपाउंड में एस पी टू हाइब्रिडाइज है तो इट इज़ बॉन्डेड टू. तो अभी अभी हमने देखा कि जब S P, S P two hybridization होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों कि जो कार्बन है वो उसके अगल बगल कितने बॉन्ड बने होंगे, तीन बने होंगे, है ना। तो कुछ इस प्रकार से होगा दोस्तों, ये कुछ तीन बॉन्ड जुड़े होंगे, तो तीन बॉन्ड, तीन एटम जब जुड़े होंगे तभी तो ये वाला जो कार्बन है वो एस पी टू होगा। तो इसीलिए राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है point out the incorrect statement. Incorrect statement को बताना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन फर्स्ट के अंदर वो कह रहा है di diborane is an electron deficient molecule. तो यहाँ पर ये बिल्कुल ठीक है, ये डाइबोरेन का स्ट्रक्चर मैंने कल आपको वीडियो के अंदर समझाया था बी टू एच सिक्स, जिसमें कि आपका, आपका two three centre two electron bond present होता है और दो बनाना बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। तो ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि उसमें जो बीच वाला जो हाइड्रोजन होता है दोस्तों वो क्या कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, तो ये बिल्कुल ठीक है। अब अगर हम दूसरे की बात करें, कह रहे हैं nickel carbonyl is paramagnetic complex compound. अब इसको देखते थे निकल कार्बोनाइल, निकल कार्बोनाइल का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पर देखिए N I C O four, यही होता है। इसका अगर हम निकिल में, निकिल का अगर हम एटॉमिक मतलब विन्यास लिखते हैं तो वो क्या होता है आपका ऑर्गन अट्ठारह, उसके बाद थ्री डी में जाते हैं आपके आठ इलेक्ट्रॉन और बचे हुए जो दो हैं वो फोर एस में जाएंगे दो, है ना, यही होगा निकिल, क्योंकि निकिल का कितना होता है अट्ठाईस होता है, तो ये अट्ठारह दो बीस और आठ अट्ठाईस, तो इस तरीके से होगा। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं कि ये सी ओ फोर के अंदर, तो सी ओ फोर के अंदर यहाँ पर ये कि अगर हम बात करें ये सी ओ फोर, अभी हमने सी एफ टी थ्योरी नहीं पढ़ी हुई है क्रिस्टल फील्ड वाली, तो उसके माध्यम से हमको ये पता चलता है कि जो सी ओ है ये एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड होने के कारण जो ये क्या करता है कि जो है वो अंदर वाले जो ऑर्बिटल्स है उसमें पेयरिंग करवा देता है। जैसे अगर हम इस थ्री डी के आठ ऑर्बिटल्स को इस प्रकार से दिखाएं, यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच, इस प्रकार से होता है थ्री डी, और उसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ यहाँ पर हो गए हैं। अब ये दो हैं इसमें सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन अभी तक है, ठीक है ना। तो ये जो दो फोर एस में आगे, इसके आगे जो फोर एस होगा उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे दोस्तों। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अगर हमारे पास सी ओ जो है वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो वो क्या करेगा, इनको इनको पीछे ले जाकर क्या करेगा दोस्तों, इसके जो फोर एस के इलेक्ट्रॉन है वो इस इन दोनों को जाकर भर देंगे, तो ये थ्री डी जो है पूरी तरीके से भर जाएगा। अब ये पूरी तरीके से भरने के बाद इसमें कोई भी जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो शेष नहीं रहेगा। तो ऐसी स्थिति में जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कोई भी नहीं रहता है तो उस स्थिति में इलेक्ट्रॉन जो मॉलिक्यूल है वो क्या हो जाता है, वो डायमैग्नेटिक हो जाता है। अगर उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो पैरामैग्नेटिक होगा। तो इसका मतलब ये गलत यही स्टेटमेंट है ये, क्योंकि ये कह रहा है कि ये एक पैरामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है, तो पैरामैग्नेटिक तो नहीं है क्योंकि उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो नहीं बच रहा है। और वो क्यों नहीं बच रहा है, क्योंकि जो कार्बोनाइल है सी ओ वो एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, जो कि क्या करा देगा, अंदर डी ऑर्बिटाइल ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन की फोर एस के इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग करवा के वहाँ पर पेयरिंग करवा देगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, ये कुछ इस प्रकार से होगा दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो थ्री डी फोर एस के जो दो इलेक्ट्रॉन है वो पीछे पेयरिंग के माध्यम से यहाँ पर आएंगे, ये पूरा भर चुका है और यहाँ पर ये खाली रह गए, ठीक है। तो इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, अगला है यहाँ पर the structure of anhydrous aluminium chloride is. तो दोस्तों जो एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड होता है वो उसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, वो होता है आपका ए एल टू आपका सी एल सिक्स। तो ये मैंने आपको कल एक चीज़ बताई थी, जब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जो A L C L three है दोस्तों, ये कभी भी जो है इस प्रकार से सिंगल फॉर्म में नहीं रहता है।
ये हमेशा किसकी फॉर्म में रहता है, एक डायमर की फॉर्म में रहता है। तो डायमर जब इसका बनेगा तो कुछ कैसा बनता है इसका डायमर, इसका जो डायमर बनेगा उसमें आपका जो एल्युमिनियम है उसके साथ जो A L C L three में तीन तो ये हो गए, एक ये सी एल हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर अगेन जो है एक ए एल इस प्रकार से होगा, इसके दो सी एल ये इस प्रकार से होंगे, और यहाँ पर इस सी एल का जो बैक, यहाँ पर इस सी एल पर जो लोन पेयर है वो इस एल्युमिनियम के बैक एंड ऑर्बिटल को डोनेट हो जाएगा। और नीचे की साइड भी जो है क्या होगा कि यहाँ पर ये एक सी एल जो और बचा हुआ है इसमें वो आपका इस एल्युमिनियम के बैक एंड ऑर्बिटल पर डोनेट करेगा। तो कुल मिलाकर ये इस प्रकार का स्ट्रक्चर बन जाएगा, यानी कि कुल मिलाकर जो A L C L three वो डायमर फॉर्म में रहेगा, तब क्या बन जाएगा वो A L two C L six, और इसी को हम एनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड कहते हैं। ठीक है, तो इसमें कौन सा आपको दिख रहा है, वो ऑप्शन बी जो है आपको सही से आपको दिख पा रहा होगा कि A L C L three आपका एक है, यहाँ पर A L C L three दिख रहा है, लेकिन ये जो दूसरा वाला A L C L three है इन दोनों के बीच ये आपस में कैसे जुड़े हुए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये तीर का निशान दिखा रखा है। तो तीर का निशान इससे इसकी तरफ दिखा रखा है, ये क्या संकेत कर रहा है कि जो एल्यूमिनियम है वहाँ से आपके पास जो है वो सॉरी ये वाला नहीं होगा, ये इसमें एल्युमिनियम से सी एल की तरफ बॉन्ड दिखा रखे हैं, जबकि सी एल से जो है एल्युमिनियम की तरफ जो है आपका जो लोन पेयर है यहाँ पर सी एल का वो एल्युमिनियम के बैक एंड ऑर्बिटल पर जाएगा। तो इस कारण से जो है सी स्ट्रक्चर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो I hope आप समझ चुके हैं कि किस प्रकार से यह डायमर जो है ये बनता है। ये कुछ इस प्रकार से होता है दोस्तों कि जो ये सी एल है इसका जो लोन पेयर है वो यहाँ के खाली ऑर्बिटल के अंदर डोनेट होगा, और ये क्योंकि S P three hide S P three है ये, ठीक है ना, क्योंकि चार बॉन्ड बना रहा है एस पी थ्री, तो इसके अंदर हाइब्रिडाइजेशन जब आप कराएंगे तो आप देखेंगे कि तीन जो हैं वो तो भर जाएंगे, जो चार एस पी थ्री बनेंगे आ, कुछ किस प्रकार से बनेंगे दोस्तों ये, जब चार यहाँ पर एक समान ऊर्जा के एस पी थ्री ऑर्बिटल बनेंगे इसके, तो उसमें से जो दो तीन हैं वो उसमें तो दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन ये चौथा वाला बिल्कुल खाली होगा और इसमें जो है सी एल से जो है आपका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जाएगा। समझ गए आप लोग। आगे देखिए नेक्स्ट है the B S E P R theory predicts the shape of X E F six as. तो जो B S E P R theory है दोस्तों उसके अंदर आपने विभिन्न मॉलिक्यूल्स के जो शेप है उसके बारे में देखा है, तो उसके अकॉर्डिंग जो एक्स ई एफ सिक्स है उसका क्या आकृति होनी चाहिए, तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि जो क्योंकि एक्स ई जीनोन के साथ छः बॉन्ड है, अब जब छः बॉन्ड अलग अलग दिशाओं में होते हैं तो इसका मतलब होगा कि छः जो है उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन पेयर है, समझ रहे हो आप, छः बॉन्ड यानी कि एक्स ई इसके चारों तरफ जो है वो छः बॉन्ड है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड, छः इलेक्ट्रॉन पेयर हो गए।
लेकिन जो है आप जानते हैं कि छः होने के बाद भी जो, क्योंकि उसमें आठ वैलेंसी हैं, तो दो मतलब एक जोड़ी जो है इसमें अभी भी लोन पेयर बच जाएगा। तो इसका मतलब एक तो लोन पेयर हो गया और छः ही हो गए, टोटल हमारे पास कितने हो गए, total number of electron pair सात हो गए। और जब ये सात होता है दोस्तों तो कौन सा स्ट्रक्चर होता है B S C P R theory के अंदर, S P three D three, यही होता है ना, S P three D three. तो देखते हैं कि इसमें क्या बोल रहा है, distorted octahedral structure with one lone pair on Xe atom. तो बिल्कुल ये राइट आंसर है पहला ही, क्योंकि इसके अंदर जो ज्योमेट्री है वो डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल होगी। डिस्टॉर्टेड क्यों होगी, क्योंकि एक्सी पे जो है वो लोन पेयर है एक, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, which of the following molecule shows dipole moment greater than zero. तो ये जीरो से ज़्यादा जो डाइपोल मोमेंट कौन सा मॉलिक्यूल शो कर रहा है, तो पहला है आपका बी एफ थ्री, दूसरा है सी सी एल फोर, तीसरा है पी एफ फाइव और चौथा है आपका एन एच थ्री। तो फ्रेंड्स अगर हम, मैंने कल आपको डायपोल मोमेंट का लिए उसमें दिखाया था कि कुछ मॉलिक्यूल इस प्रकार से उनकी ज्योमेट्री होती है कि वो उन पे जो रिजल्टेंट डायपोल मोमेंट है वो ज़ीरो हो जाता है, समझ रहे हो। जैसे कि अगर हमने एग्जाम्पल के अंदर ये चीज़ देखी भी थी दोस्तों कि यहाँ पर जो बी एफ थ्री है इसके जो तीनों तरफ के फ्लोरीन है वो अपने आप को क्या करेंगे, इस प्रकार से जो है ये एक दूसरे के विपरीत दिशा में जो है लगाते हैं। इसका जो टोटल जो रिजल्टेंट म्यू की वैल्यू होती है यानी कि डायपोल मोमेंट की, वो ज़ीरो हो जाता है, समझ गए। अब इसमें तो ज़ीरो हो गया। सी सी एल फोर में अगर आप बात करें तो ये भी उसी प्रकार का है, चारों तरफ जो है चार जो है आपके बॉन्ड पेयर हैं इसमें, और वो भी एक जैसी सिमेट सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर हो जाती है, तो वो भी आपका एक तरह से म्यू की वैल्यू ज़ीरो होता है। पी फाइव पी फाइव यानी कि P five P F five जो है इसका स्ट्रक्चर भी सेम वैसे ही होता है जैसे पी सी एल फाइव का तो हमने देखा ही था कि जो ये ज्योमेट्री बनाते हैं ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, तो उसमें भी जो पांचों एफ हैं वो एक एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे, तो म्यू की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन एन एच थ्री के अंदर हमने इस प्रकार के नहीं देखा था। N H three N H three, अब ये एन एच थ्री का जो ज्योमेट्री है दोस्तों, ये चूँकि यहाँ पर एन के अंदर नाइट्रोजन के अंदर यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इस लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के आपस में जो रिपल्सन है उसके कारण इसकी जो ज्योमेट्री है वो डिस्टॉर्टेड हो जाती है। तो ये जो इसके कारण से दोस्तों इसका जो नेट डाइपोल है वो ज़ीरो नहीं होगा, बल्कि ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा रहेगा। तो यही यहाँ पर राइट आंसर है एन एच थ्री, ठीक है ना। बाकी इनके स्ट्रक्चर आपको दिमाग में होने ज़रूरी हैं। और वैसे भी अगर आपको इसमें बाकी के जो स्ट्रक्चर हैं उसके अंदर आपको बहुत आसानी से आपको समझ आ सकता है कि ये आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर रहे होंगे, ठीक है ना। बाकी एक जो नाम है वो भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप बी एफ थ्री की बात करें मॉलिक्यूल की, तो ये जो ज्योमेट्री है बी एफ थ्री की वो कैसी है, ट्राइगोनल प्लेनर है, ट्राइएंगुल ट्राइगोनल ट्राइएंगुलर प्लेनर कहते हैं उसको, या हाँ वही कहते हैं। और पी एफ फाइव जो है उसके अंदर भी सेम वही चीज़ है, आपका ट्रायंगुलर बाईपिरामिडल ज्योमेट्री होती है। और <coughs> C C four, C C L four तो आप जानते ही हैं कि चार है तो कैसी ज्योमेट्री होगी, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है। आगे बढ़ते हैं next, increasing order of acidity of hydrogen atom standard to S P, S P two and S P three hybridised carbon atom is. तो यहाँ पर बोल रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिडिटी। तो अगर हम इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिडिटी देखें इन टर्म्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, तो याद रखना कि जो एस पी है, एस पी टाइप का उसमें सबसे ज़्यादा होता है, फिर उसके बाद एस पी टू में उससे कम होता है, फिर एस पी थ्री में और ज़्यादा कम होता है, समझ गए। क्योंकि जो अगर हम एस पी की बात करें तो वहाँ पर तो पचास पचास परसेंट करेक्टर होता है, S P, S character पचास परसेंट, पी कैरेक्टर पचास परसेंट, और इस स्थिति में जो है वो आपका जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो न्यूक्लियस के ज़्यादा क्लोज होते हैं, क्योंकि जो आपने देखा होगा शेप के माध्यम से कि जो एस ऑर्बिटल्स होते हैं उनकी जो शेप होती है वो किस किस प्रकार से होती हैं कि वो अपने आप को न्यूक्लियस के ज़्यादा जो है पास रखना पसंद करते हैं। तो इसी वजह से जो है एस पी में, क्योंकि एस कैरेक्टर बहुत ज़्यादा है तो एस में जो है आपके एसिडिटी का जो है वो मैक्सिमम होगा, फिर उससे बाद एस पी टू में, फिर एस पी थ्री में। तो यहाँ पर क्रम कौन सा दिख रहा है उस प्रकार का, फर्स्ट में तो नहीं है, सेकंड बिल्कुल सेकंड में ही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एस पी सबसे ज़्यादा दिखा रखा है, फिर एस पी नहीं, नहीं सेकंड भी नहीं, नहीं है, थर्ड के अंदर देखते हैं एस पी टू, एस पी नहीं, फोर्थ के अंदर बिल्कुल सही है एस पी, फिर S P two, S P three, है ना। तो यहाँ पर जो सही सही उत्तर होगा दोस्तों वो ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला है कंसीडर द फॉलोइंग कंपाउंड्स. ये चार आपके पास कंपाउंड दे रखे हैं, तो ये इस देख सकते हैं आप, ये कंपाउंड इनको ध्यान से देखिए। और ये कह रहा है कि of these having those having zero dipole moment are, तो इसमें से उनको बताना है कि जिनका डाइपोल मोमेंट ज़ीरो है। तो आप ध्यान से देखिए दोस्तों, बेंजीन, तो बेंजीन के अंदर आप जानते हैं यार कि जो डबल बॉन्ड है वो पूरी तरीके से इस प्रकार से लगातार घूमता रहता है, तो रेजोनेंस के कारण इसका जो म्यू की वैल्यू रिजल्टेंट है वो ज़ीरो हो जाती है। सेकंड अगर हम बात करें ओ एच, तो ये फिनॉल की, तो फिनॉल के अंदर तो नहीं होगा क्योंकि ओ एच का कुछ ना कुछ जो है अपना डाइपोल होगा। अगर हम तीसरे स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि ये इस साइड को और ये इस साइड को अपोजिट साइड में, यानी कि ये ट्रांस है मॉलिक्यूल, तो ट्रांस मॉलिक्यूल एक दूसरे को कैंसिल कर लेते हैं, तो इसकी स्थिति में भी ये म्यू की वैल्यू जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। और यहाँ पर फोर है, इसमें भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक मिथा सी एस थ्री जो है ग्रुप लगा हुआ है, इसके कारण से कुछ ना कुछ जो है आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर डाइपोल जो है डेवलप हो जाएगा। तो इसका मतलब जो सेकंड और थर्ड वो तो नहीं है, तो एक और तीन जो है ये ऐसे कंपाउंड आपको दिख रहे हैं जिसके अंदर डाइपोल ज़ीरो हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन के अंदर देखें अगर, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, जिसमें कि पहला और तीसरे की बात की गई, ठीक है। इसी प्रकार से आपको देखना होता है। चलिए आगे बढ़े, next, out of oxide oxide of carbon and silicon, carbon dioxide is a gas while silicon oxide is a solid because. तो यहाँ पर कह रहा है कि कार्बन डाई जो सी ओ टू हमारे पास वो गैस होती है, लेकिन जो एस ओ टू है वो गैस नहीं होती है, सिलिकॉन जो डाइऑक्साइड है वो गैस नहीं होती है, सिलिकॉन ऑक्साइड सॉरी, वो सॉलिड होती है। उसका कारण क्या हो सकता है? तो पहला देखिए, of the presence of discrete C O two molecules held together by weak van der Waals forces. तो यहाँ पर पहला ही उत्तर बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जो सी ओ टू मॉलिक्यूल है वो उसमें जो है आपके वीक वांडरवाल फोर्सेस होते हैं। तो वांडरवाल फोर्सेस हमने पढ़े हैं कि वो क्या होते हैं, वीक होते हैं, उतने मजबूत नहीं होते हैं, तो इसी वजह से जो आपका ये गैस अवस्था में रहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला है ग्रेफाइट is soft because. तो ग्रेफाइट आपने देखा होगा जो पेंसिल के अंदर रिफिल होती है और ग्रेफाइट की होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है। वो क्यों होती है सॉफ्ट? पहला है carbon atom is S P three hybridize and has three dimensional structure. दूसरा, carbon atom is S P two hybridize and has a sheet like structure. तो यहाँ पर दोस्तों यही ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। कार्बन एटम जो ग्रेफाइट के अंदर होते हैं वो एस पी टू हाइब्रिडाइज होते हैं, ये आपको पहली बात याद रखनी है। और इसका जो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर है ये भी डायमंड्स की तरह ही कुछ कुछ होता है, लेकिन इसमें जो है दोस्तों एक सीट लाइक स्ट्रक्चर होता है, चादर की तरह है मतलब ना, और उसके बाद एक के ऊपर एक दूसरी लेयर जो है बढ़ती जाती है। इस कारण से ये जो लेयर होती है ये उतनी ज़्यादा मतलब आसानी से एक दूसरे के ऊपर फिसल सकती हैं, बहुत सॉफ्ट होती हैं, समझ गए। तो इस कारण से ग्रेफाइट एक सॉफ्ट मटेरियल बन जाता है। आगे देखिए नेक्स्ट, अगला पूछ रहा है वो in S F six the hybridization of sulphur is. तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें हाइब्रिडाइजेशन बताना है किसके अंदर, सल्फर के मॉलिक्यूल के अंदर। तो इसमें कोई बड़ी बात तो है नहीं, एस एफ सिक्स यानी कि आपका छः आपके बॉन्ड पेयर आपके घिरे हुए हैं। छः बॉन्ड पेयर की स्थिति में दोस्तों हमने कई बार जो है डिस्कस किया है कि जब छः बॉन्ड पेयर हो तो कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होता है, S P three D two, समझ गए। तो यहाँ पर S P three D two किस में दिख रहा है, ऑप्शन बी के अंदर, तो राइट आंसर यही है। देखो वही है कुल मिला के आपको बॉन्ड पेयर और लोन पेयर्स देखने होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए एस में उसने ऑलरेडी सारे जो हैं बॉन्ड ऑक्यूपाई कर रखे हैं, तो लोन पेयर तो है नहीं, तो इसीलिए बॉन्ड पेयर ही गिने जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित में से विचार कीजिए। तो ये जो है क्वेश्चन थोड़ा इरिलेवेंट है इस चैप्टर से, इसको रहने देते हैं। नेक्स्ट देखिए, पहला है आपके पास dipole moment of para hydroxy benzene is finite.
फिर सेकंड कह रहा है कि dipole moment of benzene is zero. तीसरा, trans one two dichloroethane has higher dipole moment than cis one two dichloroethane. तो यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए dipole moment of para hydroxy benzene is finite. Para hydroxy benzene क्या होगा, यानी कि जो ये बेंजीन है इसमें आपका जो पैरा पोजीशन होगी उस पर, हाँ ये हाइड्रोक्सी तो हो गया ऊपर, और पैरा जो पोजीशन है इस पर भी आपका, हाँ क्योंकि डाई हाइड्रोक्सी है ना, सॉरी हाँ पैरा डाई हाइड्रोक्सी, तो डाई हाइड्रोक्सी यानी कि पैरा पोजीशन पे आपने एक ऊपर और एक ये नीचे लगा दिया, तो इस प्रकार से ये बनेगा। तो फ्रेंड्स आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वो कह रहे हैं कि फाइनाइट होगा, यानी ऑब्वियसली बात है कि कुछ ना कुछ इसका एक डाइपोल मोमेंट इसके अंदर जनरेट होगा, क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे के जो हैं अपोजिट पोजीशन पे तो हैं, लेकिन आपका ओ और ओ और एच बॉन्ड है इसके कारण से, और ऊपर भी ओ एच बॉन्ड है, इनके कारण से कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट विकसित होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस होता है। सेक तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट ठीक है। सेकंड देखिए, the dipole moment of benzene is zero. तो ये हमने पहली बात की कि बेंजीन का जो डाइपोल मोमेंट है वो ज़ीरो होता है। अब तीसरा देखिए, trans one two dry dichloroethane has higher dipole moment than cis one two dichloroethane. तो वन टू डाइक्लोरोइथेन क्या होता है आपका, ये कुछ इस प्रकार से carbon double bond carbon one two dichloro, dichloro यानी कि दोनों पे क्लोरो है। तो पहले में वो कह रहा है वन टू डाई डाइक्लोरो ट्रांस वाला और दूसरा सिस वाला। तो सिस वाले में तो हम क्या करेंगे, दो दोनों क्लोरीन एक ही साइड को दिखा देंगे, ये क्लोरीन दोनों एक ही साइड को हैं और दूसरी साइड क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। और ट्रांस वाले में क्या करेंगे, जैसे ये सी डबल बॉन्ड सी है तो एक साइड सी एल होगा, एक साइड इस साइड होगा और एच एच, समझ रहे हैं आप। ट्रांस पोजीशन पर दोनों सी एल होंगे, किसमें, जो वन टू डाइक्लोरोइथेन सिस वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वो कह रहा है कि इसका जो है हायर होता है ट्रांस वाले का, तो ट्रांस वाले का हायर नहीं हो सकता है, क्योंकि जब दो चीज़ें ट्रांस पोजीशन पर होती हैं वो एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में काम करती हैं, तो एक दूसरे के जो डायपोल मोमेंट है उसको कैंसिल कर देंगे, ठीक है। इस वजह से दोस्तों इसका जो है डायपोल मोमेंट नेट क्या होगा, ज़ीरो होगा, और यहाँ पर वो कह रहा है कि उससे ज़्यादा होगा, तो ये बिल्कुल गलत है, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल हमारा गलत है ये वाला। बाकी पहला और दूसरा बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बिल्कुल फर्स्ट जो है राइट आंसर है, पहला और दूसरा करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए।
अगला है the nature of P four H ten molecule is. तो पी फोर जो एच टेन मॉलिक्यूल है उसके नेचर को हमने बताना है कि उसका नेचर क्या होगा। तो उसका स्ट्रक्चर जो है दोस्तों हमें पता होना चाहिए, तभी हम उसका वो बता सकते हैं। तो पी फोर ओ फाइव का अगर हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो ये कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या कहते हैं, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री कहते हैं। ये कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है। पी फोर चारों जो हैं वो पी यानी फास्फोरस के जो बॉन्ड है वो आपस में इस प्रकार से जुड़ते हैं कि वो एक टेट्राहेड्रल जो टाइप की जो है ज्योमेट्री बना देते हैं, बाकी उन पर सारे ऑक्सीजन अलग अलग प्रकार से जुड़े होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, which one of the following molecules और oblique ion has square planar geometry. ठीक है, तो यहाँ पर बात हो रही है स्क्वायर प्लेनर की। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको जो हमने एक तो हमने मॉलिक्यूल्स वैसे वाले पढ़े थे जिनके अंदर की कोई भी लोन पेयर प्रेजेंट नहीं था, और दूसरे हमने पढ़े थे टाइप जिसके अंदर लोन पेयर प्रेजेंट थे, किसमें, B S E P R theory में। तो B S E P R theory के अंदर दोस्तों आपने एक चीज़ पढ़ी थी कि अगर मॉलिक्यूल कैसा हो, A B four E two type, यानी कि अगर उसके अंदर चार बॉन्ड पेयर हों और एक लोन पेयर हो तो उस स्थिति में दोस्तों, सॉरी दो लोन पेयर हो तो उस स्थिति में जो है मॉलिक्यूल की जो ज्योमेट्री होती है वो कैसी होती है, स्क्वायर प्लेनर होती है। ठीक है, तो इसमें वही बताना है आपको कि स्क्वायर प्लेनर किस में होगी। तो स्क्वायर प्लेनर किस में होगी, जिसमें आपको चार बॉन्ड पेयर दिख रहे होंगे और एक लोन पेयर दिख रहा होगा। तो किसमें दिख रहा है, देखिए पहला वाला देखिए N आई सी ओ फोर, यानी निकल के साथ चार जो हैं सीधे सीधे लिगेंड हैं जुड़े हुए, तो इसमें तो मुझे कहीं भी बॉन्ड लोन पेयर नहीं नज़र आ रहा है। ठीक है, अब अगर हम आ, हाँ अगर हम सेकंड मॉलिक्यूल को देखें आई सी एल फोर नेगेटिव, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए दो गौर से देखेंगे दोस्तों हम स्ट्रक्चर को अगर, तो यहाँ पर हमको दिखाई देगा कि जो आयोडीन है उसके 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 साथ जो है वो सी एल के चार बॉन्ड पेयर जुड़े हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है। अब हमें बस लोन पेयर देखना है, तो उसके लिए जो है आयोडीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम देख लेते हैं। तो ये होता है आपका 53 और उसकी जो आउटर मोस्ट एलिमेंट्स हैं उसमें होते हैं आपके टोटल सेवन एलिमेंट। ठीक है, तो सेवन एलिमेंट के हिसाब से आपके पास एक जो है नेगेटिव चार्ज और हो गया, तो टोटल हो गए आठ। अब अगर आठ टोटल हैं जिसमें से चार जो उसने बॉन्ड पेयर बना लिए, चार बॉन्ड पेयर बना लिए, तो इसका मतलब अभी भी दो लोन पेयर बचे हुए हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर हमारे पास कुल चार तो बॉन्ड पेयर आ गए और दो लोन पेयर आ गए। तो जब ऐसी स्थिति आती है तब हम क्या पर, कौन सी ज्योमेट्री होती है मॉलिक्यूल की, स्क्वायर प्लेनर। तो इसका मतलब जो है बी मॉलिक्यूल बिल्कुल राइट है, स्क्वायर प्लेनर इसकी ज्योमेट्री होगी। और स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री के अंदर बेसिकली होता क्या है कि जो ये आई होता है इसके चारों तरफ जो है ये इस प्रकार से लग जाएंगे, C L C L, और ये जो दो लोन पेयर हैं ऊपर नीचे इस प्रकार से रहेंगे, समझ गए। तो ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, इसको ऐसे मिला देते हैं अलग अलग ऐसे, समझ गए। तो ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री कहलाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, the type of hybridization present in X E F two P F six negative S N C L two I C L two respectively are. तो ये अलग अलग हमारे मॉलिक्यूल दे रखे हैं, उसमें हमने सब में आपको बताना है कि हाइब्रिडाइजेशन कौन सा है। तो कुछ नहीं है इसका, इसके अंदर हमको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि कितने सेंट्रल जो मेटल है उसके ऊपर कितने लोन पेयर, उसके चारों तरफ कितने लोन पेयर हैं और कितने बॉन्ड पेयर, आसानी से बता देंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको कुछ मॉलिक्यूल्स के तो बाई हार्ट याद होने चाहिए, जैसे जीनॉन हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं टोटल, ठीक है, आउटर मोस्ट उस मतलब जो इसका वैलेंस सेल है, तो आठ में से आप देखिए चार, दो इसने एफ के साथ बना दिए, तो दो बॉन्ड पेयर हो गए। अब दो जो बना दिए तो छः इलेक्ट्रॉन बने, यानी कि तीन आपके आपके लोन पेयर हो गए। तो आपका हो गया दो तो बॉन्ड पेयर हो गए और तीन जो है आपके लोन पेयर हो गए। तो टोटल आपके पास कितने होंगे, पाँच इलेक्ट्रॉन पेयर हो गए। पाँच हो गए तो एस पी थ्री डी, तो इसका मतलब एक्स ई एफ टू में कौन सा हो गया, एस पी थ्री डी। तो एस पी थ्री डी किस में दिख रहा है आपको, फर्स्ट में ही दिख रहा है और सी सी वाले में दिख रहा है, है ना। तो इसका मतलब इन दोनों में से ही कोई एक आंसर होगा। आप दूसरे में देखिए P F six, P F six negative, तो पी एफ अगेन जो है पी फास्फोरस, तो फास्फोरस का भी हमें याद रखना पड़ेगा कि टोटल जो है आपके पाँच, तो मतलब जो आउटर मोस्ट है उसमें पाँच है, है ना, और बैलेंस सेल समझ लो जी, बैलेंस सेल में इसके पाँच हैं, लेकिन नेगेटिव चार्ज है तो एक और आ जाएगा, तो कितने हो गए, छः हो गए। अब इस छः में से छः ही उसने सारे के सारे इस एफ एफ सिक्स के साथ बॉन्ड बनाने में यूज़ कर लिए, तो छः के छः इसमें बॉन्ड पेयर हो गए। तो जब छः बॉन्ड पेयर होता है तो कौन सा होता है, S P three D two, यही होता है। देखो तीन और दो पाँच और एक छः हो गया ना। तो इसका मतलब S P three D two जिसमें होगा वही राइट आंसर होगा। तो ए और सी में S P three D two किसमें दिख रहा है आपको, दोनों में ही दिख रहा है, देखिए इसमें भी इसमें भी। तो इसका मतलब हमें तीसरा चेक करना पड़ेगा। तीसरा देखिए S N C L two, S N यानी कि टिन, तो इसके अगर हम बात करें टोटल, तो इसमें two S N C L two का अगर हम मॉलिक्यूल की बात करें तो पचास होता है टिन का, और आउटर मोस्ट इसके सेल में आपके चार होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। तो सी एल के साथ जो है दो बॉन्ड बना दिए तो दो बचे, यानी कि एक लोन पेयर बच गया है। तो एक तो हो गया लोन पेयर और दो इसमें बॉन्ड पेयर हो गया, तो टोटल तीन। और जब तीन होगा तो क्या होगा, एस पी टू।
तो अब बताइए ए और सी में एस पी टू किसमें दिख रहा है? सी में दिख रहा है, बस राइट आंसर सी हो जाएगा। अब आगे हमें कुछ और चेक, लास्ट वाला चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, match the list first with second and select the correct answer from the codes given below. तो देखिए यहाँ पर अगेन वही चीज़ है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर और बॉन्डिंग पेयर पूछा हुआ है दोस्तों। तो ये भी अभी हमने डिस्कस कर लिया, बार बार इसको डिस्कस नहीं करते हैं। तो आपका जो राइट आंसर है वो कोड के हिसाब से आप भर दीजिए, ठीक है। तो बेसिकली आपका जो ए है उसमें आपका फोर है, चार जो है आपके बॉन्ड पेयर हैं और एक लोन पेयर है। आपके जो बी है उसका जो है तीन है। जो सी एल ओ टू है दोस्तों इसमें आपके आ, कितने हैं, दो बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर होते हैं। तो दो और दो इसके हो गए और एक्स ई एफ टू के बाकी बचा हुआ, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप लोन पेयर और बॉन्ड पेयर गिन सकते हैं, आप कुछ बड़ी बात नहीं है इसमें। स्ट्रक्चर भी आपको याद रखनी है। S N C L two का इस प्रकार से होता है, S X E F six का कुछ इस प्रकार से होता है, सी ओ सी एल टू का कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है और एक्स ई एफ टू का इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, which of the following statement is not correct, कौन सा करेक्ट नहीं है। तो एक, पहला है X E F two is a linear molecule in which there is S P three D D hybridization. तो पहला बिल्कुल ठीक है मेरे ख्याल से, हाँ ठीक है। एस पी टू में एक लीनियर है और उसके अंदर एस पी थ्री डी होता है। फिर नेक्स्ट है आपके पास diborane is prepared by reaction of magnesium bromide and ortho phosphoric acid. तो बिल्कुल ठीक है ये भी, डाइबोरेन के जब रिएक्शन आप देखेंगे उसमें आपको ये चीज़ सही लगेगी। फिर आपके पास सी है N I C O four is paramagnetic. तो फ्रेंड्स ये अभी हमने पहले भी देखा है कि जो निकिल है वो उसके जो डी ऑर्बिटल्स हैं उसको फुलफिल कर देगा, क्योंकि सी ओ जो है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है और इसके कारण से ये क्या हो जाएगा, डी के सारे ऑर्बिटल बच जाएंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएंगे, तो ये आपका डायामैग्नेटिक हो जाएगा। तो यही आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें ये पैरामैग्नेटिक इसको बता रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला है आपके पास which of the following pair has linear shape of molecules. तो शेप लीनियर किसका है, तो एक तो मैंने आपको बता रखा है कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो है लीनियर होता है, तो सी ओ टू आपका किस किस में दिख रहा है आपको, बी और डी वाले ऑप्शन में दिख रहा है। अब देखिए H G C L two और N O, N O two, इसमें से आपको कौन सा लीनियर लग रहा है, तो ऑब्वियसली जो H G C L two है उसका लीनियर स्ट्रक्चर होता है, बाकी एन ओ टू का तो लीनियर नहीं होता है। और लीनियर नहीं होने का कारण आपको दिख रहा है यहाँ पर सीधे सीधे नाइट्रोजन में लोन पेयर होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला देखिए, अगेन वही जो है हमारे पास कुछ नाम दिए हुए हैं, स्ट्रक कुछ मॉलिक्यूल के आपके फॉर्मूले दिए हुए हैं और उसका आपको स्ट्रक्चर बताना है। तो अगर हम आ, बात करें सीधे सीधे कि बी एफ थ्री, तो बी एफ थ्री, तो बी के तीनों तरफ जो है आपके एक एक जो है वो फ्लोरीन का लग जाएगा। तो स्ट्रक्चर हम इस प्रकार का जो स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि बी और एफ तीनों तरफ जो है लगे रहेंगे, तो उसको क्या कहते हैं, ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर कहते हैं। तो पहला तो ट्राइगोनल प्लेनर हो गया, तो आ, पहले का पहला ही हो जाएगा। फिर S I C L four, तो S I C L four में दोस्तों अगेन जो है आपका, क्योंकि सिलिका सिलिकॉन की जो है वो कितना होता है, चौदह ही होता है सिलिकॉन, और चार ही उसकी वैलेंसी होती है जो कि फुलफिल है। तो बेसिकली ये हो जाएगा आपका कैसा, ठीक है, ये आपका बी वाला ही होगा, डिस्टॉर्टेड ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होगा, क्योंकि S I F C L four है। फिर उसके बाद एस एफ फोर है, तो एस एफ फोर में आपका स्क्वायर पिरामिडल बिल्कुल ठीक है, और I C L I C four negative इसके अंदर ये टेट्राहेड नहीं, ये तो अभी हमने डिस्कस कर लिया था, ये टेट्राहेड्रल नहीं होता है, स्क्वायर प्लेनर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, अच्छा ये ऊपर वाले पे हो जाएगा और एस एफ फोर इसमें हो जाएगा टेट्राहेड्रल में, क्योंकि चार वाला तो टेट्राहेड्रल होता है, ठीक है। तो बेसिकली पहले और दूसरे का तो मैच ऑलरेडी है, और नहीं, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर जो है ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जाएगा, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगेन वही स्ट्रक्चर आ गया हमारे पास, who is what which of the following structure is wrong. तो देखिए रॉन्ग स्ट्रक्चर हमको बताना है, तो अगर हम पहले वाले स्ट्रक्चर को देखें तो बिल्कुल ठीक है, डायमर इसी प्रकार का होता है, A L two C L six. फिर आपका बी, तो देखिए आप बी वाले स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए, ये बी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर मैंने ऐसा बताया था आपको, तो बी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पर एच को डायरेक्ट बॉन्ड से दिखाया गया है, जबकि इस प्रकार का बॉन्ड तो नहीं होता है। बीच में आपको बताया था कि यहाँ पर और यहाँ पर बनाना बॉन्ड होते हैं, तो ये बी वाला ही गलत जो है स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर आपको बी टू एच सिक्स का देखने को मिलता है, जिसको डाइबोरेन कहते हैं, और ये जो बीच के बॉन्ड ये आपका three centre two electron bond कहलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Print point out the incorrect statement, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आपको पॉइंट आउट करना है। Xenon difluoride is a nuclear liner molecule involving sp hybridization. Second है diborane is an electron deficient molecule having two bridging Three centre two electron bond, तो ये बिल्कुल ठीक है। पहला ही ऑप्शन देखिए, xenon difluoride is a linear molecule, तो ये बिल्कुल जो है वो आ, वो कह रहा है कि एसपी हाइब्रिडाइजेशन वो इन्वॉल्व करेगा, तो मेरे ख्याल से तो ये गलत है। ये बिल्कुल ठीक है कि एक्स ई डाइफ्लोराइड यानी कि अगर एक्स ई और एफ टू का स्ट्रक्चर बना दिया जाए तो ये लीनियर है बिल्कुल, लेकिन जीनॉन के जो लोन पेयर हैं वो कहाँ जाएंगे, वो भी तो रहेंगे। तो उन लोन पेयर्स को अगर लगा दें तो एस पी तो हाइब्रिडाइजेशन नहीं हो सकता है, तो उसके हिसाब से हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा फिर S P three D two हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये ऑप्शन ए बिल्कुल इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें ये एस पी हाइब्रिडाइजेशन बोल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which of the following hybridization is found in I C L two, I C L two two negative. तो I C L two two negative के अंदर कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम अगर हम टोटल कैलकुलेट करें, अगेन मैंने बताया था कि आयोडीन, तो आयोडीन का होता है आपका 53। आपके टोटल जो वैलेंस सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की बात करें तो ये होते हैं आपके 7। तो अगर हम 7 मॉलिक्यूल ऑलरेडी हैं और दो और ले आते हैं टू टू नेगेटिव में तो 9 हो जाएंगे टोटल। दो का जो है उसने बना लिया, हाँ तो हाँ दो तो Cl के साथ बॉन्ड बना दिए, दो बॉन्ड पेयर हो गए। अब दो बॉन्ड पेयर बचने, छः इलेक्ट्रॉन्स अभी भी बच रहे हैं, है ना, ठीक है। छः इलेक्ट्रॉन्स जो बच रहे हैं इसका मतलब तीन लोन पेयर अभी भी इसमें बच रहे हैं। तो कुल मिला के दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो I C L C I C L two two negative के अंदर दो तो बॉन्ड पेयर हैं और तीन जो हैं आपके कुल मिला के लोन पेयर हैं, समझ गए आप। इसके उसको देखिए क्या कहते हैं आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो टोटल हमारे पास तीन और दो पाँच हो गए और पाँच की स्थिति में होना चाहिए एस पी थ्री कौन सा, डी टू हाइब्रिडाइजेशन नहीं, S P three D two, हाँ S P three D two, हाँ तीन और दो पाँच, दो, हाँ ठीक है दोस्तों, इसमें जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, S P three D two ही इसमें होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, the main reason for shorter B F bond in B F three is. तो बी एफ थ्री के अंदर जो बॉन्ड है वो शॉर्टर होने के कारण क्या है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है लार्ज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ फ्लोरीन, है ना। तो फ्लोरीन आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और उसके कारण से जो है वो अपने इस, इसको जो है वो बहुत तेज़ी से जो है अपनी तरफ खींचेगा, तो जो ऑब्वियसली एक बॉन्ड है वो क्या होगा, थोड़ा उसकी लेंथ घट जाएगी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं next, pair with linear geometry. तो लीनियर ज्योमेट्री वाला पेयर कौन सा दिख रहा है आपको? तो फ्रेंड्स अगर आप ध्यान से देखें तो सी ओ टू तो मैंने आपको बता रखा है, तो सी ओ टू आपको केवल बी वाले स्ट्रक्चर में ही दिख रहा है, तो यही बिल्कुल सही है, ठीक है ना। I three जो है वो इस प्रकार से होता है, आई, आई और आई, बाकी इसके अंदर जो तीन टोटल सेवन होते हैं ना, तो सेवन के अंदर तीन यूज़ हो गए और I three negative भी है, तो नेगेटिव यानी कि आपका eight electrons outer most shell में हो गए, जिसमें से आपका तीन, हाँ ये दो तो बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गए, तो बचेगा आपके छः, छः इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तो तीन आपके, आपके इलेक्ट्रॉन वो लोन पेयर सॉरी, तो एक, एक दो तीन इस प्रकार से ये लोन पेयर हो जाएगा। तो ये I three का स्ट्रक्चर है, आई, आई और आई, तो ये भी एक लीनियर स्ट्रक्चर हुआ, 180 डिग्री का एंगल बन रहा है, 180, 180 यानी कि लीनियर। तो फ्रेंड्स इसी हिसाब से आपका बी जो है हमारा बिल्कुल सही है, सी ओ टू का मैंने आपको बता रखा है, कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है, है ना। आगे बढ़िए, the hybridization involve and geometry of X E F two are respectively. तो एक्स ई एफ टू की ज्योमेट्री को ध्यान से देखेंगे तो एक्स ई के दो बॉन्ड, बॉन्ड पेयर के और बाकी के बचे हुए जो हैं वो लोन पेयर के, तो उसको मिला के टोटल ज्योमेट्री हो जाएगी आपकी। और कितने हो रहे हैं टोटल, तीन और दो, तीन और दो पाँच, तो दोस्तों पाँच आपके हो रहे हैं टोटल इलेक्ट्रॉन पेयर, और इस हिसाब से ज्योमेट्री होनी चाहिए एस पी थ्री डी। तो एस पी थ्री डी किस में दिख रहा है? हम्म, इसमें एस पी थ्री डी तो मुझे किसी में भी नहीं दिख रहा है, कुछ गड़बड़ है दोस्तों इसमें। इसकी जो ज्योमेट्री है वो एक्स ई एफ टू की बात कर रहा है, तो लीनियर ज्योमेट्री होती है, तो ये ऑप्शन सी ही वाला जो है राइट आंसर होगा। इसमें, इसमें कुछ मिस्टेक है शायद से, S P three D and linear geometry होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला है the correct order of dipole moment of B F three, N F three and N H three. तो फ्रेंड्स डाइपोल मोमेंट के लिए बताने की ज़रूरत नहीं है, कई बार बत-, बता चुका हूँ कि जिसमें आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है वो सबसे ज़्यादा होगा, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं कि, अ, पोल्स जो हैं वो जनरेट नहीं होंगे, डी। तो हाँ, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम वाला होगा उसमें दोस्तों क्योंकि पोल्स वो, वो एक दूसरे को ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे तो पोल्स कम डेवलप होंगे, तो इसका मतलब वो लेस डायपोल हो जाएगा। तो इसका, इसके हिसाब से जो एफ वाला है वो सबसे लेस होना चाहिए, तो बी एफ थ्री सबसे लेस हो गया, फिर आपके पास एन एफ थ्री होगा, फिर एन एच थ्री होगा, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा। ओके, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कशन, I hope आप लोगों को ठीक लगा होगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है और मैं आपके बीच में जल्दी आऊँगा एक नया वीडियो लेके, और उसके बाद जो है नया क्या, आप बेसिकली इसमें जितना डिस्कशन करना था हमने कर लिया है दोस्तों। और इसमें कुछ और क्वेश्चंस हैं क्या, एक मिनट देखने दो मुझे, कुछ क्वेश्चंस और हैं इसमें। हाँ दोस्तों, इसमें जो एम ओ टी है यानी कि जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो हमने डिस्कस करना अभी बाकी है, लेकिन ऑलरेडी जो है वो वीडियो बहुत लंबा हो गया और उसकी वजह से आप लोग फिर देखते हो नहीं, तो इस वजह से मुझे लग रहा है कि ज़्यादा लंबा वीडियो बनाना भी ठीक नहीं है, है ना। फिर आप लोगों को पढ़ने में कोई इंटरेस्ट नहीं आता है। लेकिन थोड़ा बहुत इतना ज़रूर आप देख लीजिए कि जो एम ओ टी वाले होते हैं उसमें बेसिकली, जैसे कि आप इसी में देख लीजिए क्वेश्चन दो सौ पचास वाले में ये कह रहा है कि which of the following has minimum bond length. तो बॉन्ड लेंथ को निकालने के लिए आपको क्या बताया था कि number of anti non bonding minus आपके बॉन्डिंग अपॉन टू, ये फॉर्मूला होता है। तो इसमें बेसिकली कुछ नहीं करना है, स्ट्रक्चर का जो है वो मॉलिक्यूलर फार्मूला एम ओ टी जो थ्योरी है उसके हिसाब से लिख देना है, और उसके बाद उसमें गिन लेना है कि कितने बॉन्डिंग हैं, कितने एंटी बॉन्डिंग हैं, और उसके हिसाब से आपको बॉन्ड ऑर्डर पता लग जाएगा, सिंपल है ना। जैसे कि आपके पास अगर हम ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की बात करें टोटल सोलह होते हैं, जिसमें कि दस बॉन्डिंग होते हैं, छः एंटी बॉन्डिंग होते हैं, तो दो हो गया आपका बॉन्ड ऑर्डर। अगर ओ टू पॉजिटिव में जाते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाएगा, तो वहाँ पर पाँच ही इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे आपके नॉन बॉन्डिंग में, तो इसलिए टू पॉइंट फाइव हो गया। तो इस प्रकार से ये हम निकाल सकते हैं। तो बेसिकली इस, इस वाले जितने भी इसमें क्वेश्चंस हैं वो सारे इसी प्रकार के हैं, जिसमें बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए आपको बोला गया है या आपका पूछा गया है कि वो डायमैग्नेटिव है या पैरामैग्नेटिव है। तो आप आसानी से बता सकते हैं। अगर जिसमें अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिख रहा होगा तो वो आपका पैरामैग्नेटिक हो गया, जिसमें नहीं दिख रहा होगा तो वो डायमैग्नेटिक हो गया, ठीक है। तो आप खुद से इसको करते रहना। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much, good night.